लद्दाख बर्फ से ढके पहाड़ों और अपनी सांस्कृतिक विरासत के लिए मशहूर भारत का यह केंद्र शासित प्रदेश अपने आप में एक कई अमूल्य धरोहरों को सहेजे है। इन सब में से एक है विश्व के सबसे मुलायम और महीन धागों में शुमार पश्मीना। लद्दाख के खूबसूरत घास के मैदानों में पाली जाने वाली चांगथांगी बकरियों के बालों से बनाया जाने वाला पश्मीना उन कीमती शॉलों को बनाने के काम आता है जो परिधानों की सुंदरता बढ़ाने के साथ ही लोगों को गर्म भी रखती हैं। इन बकरियों को पालने वाले लोग चांगपा के नाम से जाने जाते हैं। चांगपा इस पेशे को जारी रखने के लिए कई समस्याओं से जूझते हैं। इस समुदाय के लोग मौसम के साथ अपनी जगह बदलते रहते हैं, जिससे इनके मवेशियों को पर्याप्त रूप से घास मिल सके। 50 साल की डोलमा आंगमो लद्दाख के खारनक के ज़ारा कैंप की एक सदस्य हैं। डोलमा 30 साल पहले अपनी शादी के बाद इस कैंप में आई थीं। उनके अनुसार तब से लेकर आज तक बहुत कुछ बदल चुका है।
ད ང ཡི ཁ ཐོག ལ བརྒྱ ལ ལོ བཅུ དགུ ཆ དེ དེ ནས སུ ལོ
पहले एक कैंप में 80 से 90 परिवार होते थे, लेकिन अब सिर्फ 14 या 15 परिवार ही बचे हैं। 30 साल पहले जब मैं शादी करके इस कैंप में आई थी, तब हमें याक पे अपना सामान शिफ्ट करना पड़ा था। अब नई गाड़ियों और सड़कों की वजह से जीवन थोड़ा आसान हो गया है, मगर फिर हमारे लोग ये पेशा छोड़कर शहरों में जा रहे हैं।
जहां उनके समुदाय और कैंप के लोग शहरों की ओर पलायन कर रहे हैं, वहीं डोलमा ने इस पेशे को जारी रखने का फैसला लिया है।
དེ ཙོག སེ བོ ད ན ནན ཅིག
स्वास्थ्य और शिक्षा जैसी सुविधाओं के मामले में इन कैंपों में बड़ी समस्या है। हमारे कैंप में एक नर्स है जो छोटी मोटी तकलीफ में दवाई दे देती है, लेकिन बड़ी ज़रूरत के वक्त हमें दूर जाना पड़ता है। ठंड में ये दिक्कत और बढ़ जाती है क्योंकि अधिकतर रास्ते बर्फ से ढके होने के कारण बंद होते हैं। कभी-कभी सरकार की तरफ से हेलीकॉप्टर भेजा जाता है, लेकिन वो सिर्फ बहुत इमरजेंसी सिचुएशन में होता है। पहले हमारे पास एक स्कूल था, लेकिन अब वो भी बंद हो गया है। इसलिए अगर हमारे लिए कोई स्थायी जगह होगी तो हमें बहुत मदद मिलेगी।
चूनी दानू भी डोलमा की तरह ही एक चांगपा कैंप का हिस्सा हुआ करती थी, लेकिन कुछ साल पहले उन्होंने भी डोलमा के बताए कारणों की वजह से अपना कैंप छोड़कर शहर जाना ठीक समझा।
<laughs> पहले तो बहुत मुश्किल था क्योंकि बर्फ़ ज़्यादा गिरता है ना, उधर बीमार आएंगे तो मेडिकल का कोई फैसिलिटी नहीं होता है, फिर बच्चा लोग पढ़ने का स्कूल नहीं होता है। बच्चा लोग को उधर हमारे साथ ऐसे काम करेंगे तो बाद में बच्चे का बच्चा आएंगे तो वो लोग भी कुछ भी ना ट्रैकिंग वाला आएगा ना अंग्रेज वाला आएगा, उन लोग को बात बोलना हिंदी ना जानता है ना लिखना नहीं आता है, वही बहुत मुश्किल होता है। फिर हम लोग सोचा अभी ये छोड़ के फिर इधर जाके थोड़ा लेबर का काम करेगा, बच्चा लोग फिर पढ़ाएगा, फिर कुछ बन जाएगा सोच के फिर आ गया।
पश्मीना के लिए काम करने वाले इस समुदाय के लिए एक और बड़ी समस्या पैदा हो रही है, वह है climate चेंज या जलवायु परिवर्तन। लद्दाख एक ठंडा रेगिस्तानी इलाका है जो अपनी पानी की ज़रूरतों के लिए बर्फबारी और ग्लेशियर पर निर्भर है। पिछले कुछ सालों से अनियमित मौसम की वजह से लद्दाख के उत्तरी भागों में होने वाली बर्फबारी में कमी आई है। साथ ही ऊपरी इलाकों में बढ़ते तापमान की वजह से ग्लेशियर भी सिकुड़ते जा रहे हैं।
फिर तो बहुत इसी टाइम में तो सर्दी टाइम में तो बर्फ़ बहुत गिरेगा। फिर इसी टाइम में तो गवर्नमेंट को कुछ दे मदद नहीं है। फिर गाँव वालों का कुछ रास्ता वास्ता भी नहीं है, मोबाइल टावर भी नहीं है। इसी के लिए बहुत दिक्कत है ना सर। फिर इसी के लिए तो हमारा गाँव वाला को सारा लेह में चला गया सर। और घास तो पहले अच्छा है, फिर इसी साल तो तो ठीक है, फिर इसको पीछे साल ऐसे तो, तो घास तो कम हो गया पहले से, बहुत कम हो गया सर। इसी साल तो थोड़ा बहुत सही है। हम्म, मैं तो वो तो घूमना पड़ता बैठा है ना, वो तो घास के लिए है ना, वो बकरी का बड़ी के लिए तो घास के लिए तो उधर चालीस पचास दिन फिर यहाँ जगह ढूंढ के ढूंढ के ऐसे चलता रहता है सर।
दावा सेरिंग करीब दो दशक पहले इसी कैंप का हिस्सा हुआ करते थे, लेकिन कठिन परिस्थितियों की वजह से वह यह पेशा छोड़कर चुनी दानू की तरह ही लेह में काम करने लगे हैं।
2006 में इधर आ रहा है। उसका वो तो बहुत बर्फ़ गिरता है पहले, वो तो प्रॉब्लम है यहाँ पे, वो तो मुश्किल है। फिर बकरी थोड़ा थोड़ा सा थे वो बेच दिया, फिर इधर आ रहा, ऐसा है। याक के साथ में जाता है, बकरी के साथ जाता है। इतना अभी तो का बर्फ़ कम था, पहले बहुत बर्फ़ गिरता है, कितना फुट जाता है, आठ फुट नौ फुट ऐसा गिरता है। वो तो कितना ठंडा हो गया वो पश्मीना तो अच्छा हो जाएगा। कहाँ जगह में थोड़ा गर्म है ये तो वो तो पश्मीना तो थोड़ा अच्छा नहीं है। वो तो कितना हो किसा ठंडा हो गया वो तो ऐसा लंबा हो जाएगा उनमें यहाँ पे। वो तो गर्म हो तो, तो ऐसे छोटा होता है।
लद्दाख का पशुपालन विभाग चांगपाओं, उनके मवेशियों और पश्मीना उत्पादन पर काम करता रहता है। विभाग की गतिविधियों में मवेशियों को जंगली जानवरों से बचाना, ठंड से होने वाली मौतों को कम करना और पश्मीना के उत्पादन को बढ़ाना शामिल है।
क्लाइमेटिक चेंज की बात करें तो या ओवर the years the जो पैटर्न है वेदर का वो थोड़ा बहुत चेंजेस लग रहा है एंड जो हम फिर ब्रीडर से भी फीडबैक लेते हैं उसकी तरफ से उसमें कुछ चेंजेस उनको लग रहा है, जिस तरीके का पैटर्न रहा है। विंटर्स बहुत उतने हार्श नहीं है अब, लेकिन फिर समर्स भी लाइक इराटिक रेनफॉल कुछ पता नहीं चल रहा कब हो रहा है नहीं हो रहा, जिसकी वजह से पास्चर्स का लाइक किस तरह का ग्रोथ रहता है, फिर नेक्स्ट विंटर्स में कितना वो अच्छा रहेगा पास्चर उनके लिए, क्योंकि वो एंटायरली पास्चर पे ही रिलाई करते हैं जो Changthang नोमैडिक पेस्टोरलिस्ट है।
पशुपालन विभाग युवा चांगपाओं में इस पेशे को लेकर जागरूकता बढ़ाने के लिए भी काम कर रहा है।
जिस तरह से एक एवरेज ब्रीडर का जो एज है it's 51 according to our census, तो uh, हम यूथ को इसमें इन्वॉल्व करने की कोशिश करें बिकॉज़ अब जिस तरह से हमारे हर्डर्स एज होते जा रहे हैं तो हमारी पॉपुलेशन पे इफेक्ट पड़ रहा है लाइव स्टॉक के, तो हम उसमें यूथ के इन्वॉल्वमेंट के लिए कुछ एंटरप्रेन्योरशिप या लाइव स्टॉक एंटरप्राइजेस के थ्रू हम उनको इस लाइव स्टॉक रियरिंग सेक्टर में लाने की कोशिश कर रहे हैं।
कैथरीन लद्दाख में कल नाम की संस्था चलाती हैं और पिछले दस सालों से खारनाक के लोगों के साथ उनकी आजीविका को सुधारने का काम कर रही हैं। उनका मानना है कि पैसे के अलावा बुनियादी सुविधाओं की मौजूदगी चांगपाओं के लिए बेहद ज़रूरी है।
Rather than actually putting the prices up, they should create infrastructure here for the people who work so hard to supply this very rare, uh, uh, raw material. So, you know, as a thank you, rather than just money, to also set up an in infrastructure. The younger people that they are missing, it's the main issue, I think, because here the people always say, there's no people, there's no people, whatever, you know, it can't really stay like this because there's no people. But, uh, personally, I think, and we also spoke a little bit with the people, that the difficulty is that they are still living fully nomadic, so they are moving around 7 times in a year. And so it's hard to establish anything like a, you know, medical center, like a school, and these are the essentials, because nowadays the kids, when they are 3 years old, they are sent to school in Leh. And so it's also hard because your children are not around and the whole this young energy goes away. So I think this is the major problem. If it's possible to set up a place, a school, um, and a medical center that is really also a certain standard, I think it would help a lot and even would get people who are now settled back to move here.